हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि Nirmal Bang की एपीआई को कैसे लेते हैं और किस तरीके से नेक्स्ट लेवल प्लेटफॉर्म पे ऐड करते हैं एंड आफ्टर that आप उससे ऑटोमेशन ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं ट्रेडिंग व्यू की हेल्प से। तो ट्रेडिंग करने के तीन तरीके हैं। पहला तो आप ट्रेडिंग व्यू की हेल्प से ट्रेडिंग कर सकते हैं, सेकंड आप चार्टिंग से ट्रेडिंग कर सकते हैं, थर्ड वन आप मैनुअल ऑर्डर डाल सकते हैं हमारे प्लेटफॉर्म से। तीनों ही अलग अलग तरीके हैं, बट इस वीडियो के अंदर मैं खाली आपको एपीआई ऐड करना बताऊंगा और आफ्टर डेट एक ऑर्डर लगा के बता दूंगा कि एपीआई क्रिएट होके सक्सेसफुली ऑर्डर्स प्लेस कर रही है नहीं कर रही। एंड सेकेंड वीडियो में आपको मैं डीपली बताऊंगा कि कैसे आप ट्रेडिंग व्यू से ट्रेड कर सकते हो। I hope आप समझ पा रहे होंगे। तो सबसे पहले देख सकते हैं कि हम Nirmal Bang broker की वेबसाइट पे हैं एंड आपको एपीआई लेने के लिए सबसे पहले इन्हें मेल करना पड़ेगा। मेल आईडी आपको स्क्रीन पे शो हो जाएगी एंड डिस्क्रिप्शन में शो हो जाएगी। आप उन्हें मेल करोगे, आपको विद इन 24 आवर आपको एपीआई मिल जाएगी, जो कि मेरे को ब्रोकर ने बोला है। है, तो आपको मैंने ये क्लियर कर दिया। एंड थर्ड सेकंड वन आपको मैं ये दिखा देता हूँ, ये इनका यूआई है जो इन्होंने मेरे को लिंक दे रखा है। तो इनके यूआई को मैंने लॉगिन कर रखा है एंड क्रेडेंशियल ये मेरी नहीं है, इन्हों से ही मैंने ली है टेस्टिंग के लिए। तो आप यहाँ देख सकते हो कि अभी अगर मैं पोजीशन में जाऊँगा तो मेरी जो पोजीशन है, आई आई थिंक ये कोई एक पोजीशन चल रही है रिलायंस में, ये मैंने नहीं लगाई एंड ये कहाँ से लगी है मुझे ये भी नहीं पता। तो बट अभी इसे हम छोड़ते, हम नया ऑर्डर डालेंगे उसके ऊपर आपको मैं दिखा दूंगा। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको Nextlevelbot की वेबसाइट पे आना है। यहाँ आने के बाद आपको सबसे पहले रजिस्टर्ड कर लेना है। रजिस्टर्ड करने के बाद आपको डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। आपको डैशबोर्ड जब भी दिखेगा जब आप रजिस्टर्ड हो जाओगे। एंड डैशबोर्ड पे जैसे ही क्लिक करोगे आप इस तरीके की यूआई पे आ जाओगे। इस तरीके की यूआई पे आने के बाद ये आपका डैशबोर्ड है Nextlevelbot का एंड आपको यहाँ पर एपीआई क्रेडेंशियल पे क्लिक करना है। मैं इस पेज को साइड में ओपन कर दे रहा हूँ जिससे मैं आपको क्लियरली बता सकूँ। जब आप एपीआई क्रेडेंशियल को ओपन कर दोगे तो आपको क्या करना है, ऐड एपीआई पे क्लिक करना है। ऐड एपीआई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको Nirmal Bang broker देखना है। ये रहा, हम ऐड एपीआई पे क्लिक करेंगे। आपके पास यहाँ पर पांच ऑप्शन आएंगे। सबसे पहले आप यहाँ पर एपीआई का नाम डालोगे, आप कुछ भी डाल सकते हो, जैसे एपीआई वन, एपीआई टू, अपना नाम कुछ भी, ठीक है जी। इसका क्या काम होगा अभी मैं बता दूंगा। तो आप जैसे इधर डाल दोगे एपीआई वन, ठीक है जी। उसके बाद आपको चार चीज़ें ब्रोकर प्रोवाइड करता है, इंटरएक्टिव, इंटरएक्टिव एपीआई की, इंटरएक्टिव सीक्रेट की, मार्केट एपीआई की और मार्केट सीक्रेट की। ये चारों चीज़ें आप ऐड करोगे। तो मैं एग्जाम्पल के लिए कुछ भी इधर पेस्ट कर दे रहा हूँ, आपको सही डिटेल डालनी है, दिखाने के लिए मैं कर रहा हूँ। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव पे क्लिक करोगे यहाँ आ जाएगा एपीआई क्रिएटेड सक्सेसफुली।
आपको क्या करना है, बैक के बटन पे क्लिक करना है। बैक के बटन पे क्लिक करने के बाद आप चाहोगे तो आप ऑल एपीआई पे क्लिक करोगे, आपकी सारी एपीआई दिखेगी। पर अब मेरे पास बहुत सारे ब्रोकर की एपीआई, इसलिए आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन ना हो जाए, इसलिए मैं यहाँ पर साइड में Nirmal Bang को आ, क्लिक कर देता हूँ, जिससे मुझे उन्हीं की एपीआई दिखे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमने एपीआई वन डाला था, ये हमारा एक टाइटल आ गया और इससे पहले मैंने एपीआई सही डिटेल से ऐड कर रखी एन बंक के नाम से, ठीक है जी। तो ये एपीआई इस तरीके से आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पर एक बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये होता है कि वो मल्टी ब्रो मल्टी अकाउंट में ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो ऐसे में आप क्या करोगे, सपोज मानो आपके रिलेटिव के पांच अकाउंट है आपके पास, तो एपीआई वन, एपीआई टू ऐसे करके आप पांचों एपीआई ऐड कर दोगे। एपीआई ऐड करने के बाद क्या होगा कि आप जो भी ऑर्डर लगाओगे पांचों अकाउंट में जाएगा एंड क्वांटिटी वगैरह आप मैनेजमेंट कर सकते हो, वो मैं किसी और वीडियो में बताऊंगा। अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको डिलीट मार देता हूँ। डिलीट मारने के बाद जो मेरे पास पहले की एपीआई है एन बंक के नाम से, वो आप देख सकते हो। तो आपके सामने स्टेटस वन आए, स्टेटस ये ऑफ आएगा। सबसे पहले तो आपको इसे ऑन करना है। ऑन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक डेट दिख रही होगी जो कि लास्ट डेट दिख रही है चौबीस दो हज़ार चौबीस जनवरी पाँच, क्योंकि लास्ट कनेक्शन जो मैंने बनाया था ब्रोकर के साथ वो पाँच तारीख को बनाया था और I think आज आठ तारीख है। तो आपको सबसे पहले कनेक्शन बनाना है। जैसे आप कनेक्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पर आ जाएगा सक्सेसफुली लॉगिन, मतलब आपका ब्रोकर से कनेक्शन बन गया, उन्होंने हमें टोकन दे दिया। हम जो भी ऑर्डर लगाएंगे वन डे टोकन ये वैलिड रहेगा। आगे चल के मैं इसमें ऑटो लॉगिन लगा दूंगा, जिससे कि आपको ये कनेक्शन भी नहीं बनाना पड़ेगा। आप ऑटो लॉगिन करोगे तो ऑटो लॉगिन मॉर्निंग में ऑटोमेटिक हो जाएगा, ठीक है जी। अभी ये स्टार्टिंग स्टेज पे है तो इसलिए हमने कुछ चीज़ें अभी छोड़ रखी है और आगे चल के इसमें ऐड करेंगे। तो ये मेरा कनेक्शन बन गया, मैंने आपको दिखा दिया कि कनेक्शन कैसे बना। अब आ जाते हैं हम डैशबोर्ड पे एंड यूआई पे आ जाते हैं, होम पेज पे आ जाते हैं, जिससे मैं आपको दिखा दूं जहां से हमने स्टार्टिंग करी थी। ये यूआई पे आया हम, uh, मैंने डैशबोर्ड यूआई कहाँ गया, ये रहा यूआई। यहाँ पर आप देखोगे एक सेंटेक्स पेज है, आपको सेंटेक्स पेज पे क्लिक करना है। तो जैसे आप सेंटेक्स पेज पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरीके से सेंटेक्स पेज आ जाएगा। आपको यहाँ पर सर्च करना है, जो इनका नाम है, हमने दिया है एनबंक। एनबंक शॉर्ट में दिया है, इसका मतलब Nirmal Bang ब्रोकर हो गया। अब आपको यहाँ पर सेंटेक्स क्रिएट करना है। आप कोई भी सेंटेक्स एक ले सकते हो। मैं अभी के लिए जो डेमो के लिए सेंटेक्स लूँगा वो रेगुलर पे क्लिक करूंगा। आप चाहो तो फुल्ली एल्गो ले सकते हो। फुल्ली एल्गो का मतलब होता है पुरानी पोजीशन को क्लोज करना अगर हमारे पास है और नई पोजीशन को ऐड करना। तो हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं यहाँ पर ये ले लेते हैं। यहाँ पर लिखा है यूज़ ग्लोबल सिंबल। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सिंबल के पेज पे आप क्लिक करोगे तो इन फ्यूचर आप ऑप्शन में काम करोगे तो ऑप्शन में आपको ऑटो स्ट्राइक प्राइस में काफ़ी हेल्प करेगा। आपको ग्लोबल सिंबल पे जाना है और यहाँ पर अपना सिंबल सर्च मारना है। जैसे मैं एसबीआई मान लेता हूँ, तो एसबीआई के अंदर जो एनएससी में ऑर्डर लगाना है, इसमें आप ध्यान रखना कि एनएससी पे ऑर्डर चेक देख लेना कि एनएससी क्या है। तो एसबीआई को एसबीआई ही कहते हैं एनएससी में, तो हमें पता है, तो आप एसबीआई ले सकते हैं। तो मैं ये ले लेता हूँ सिंबल। आपको सिंबल जो भी है यहाँ पर मिलेंगे, कहने का मतलब आप और फ्यूचर में काम कर रहे हो, ऑप्शन में काम कर रहे हो, तो आपके अगर सही सिंबल होंगे जब भी आपके ऑर्डर जाएंगे। और सिंबल सर्च करने के लिए आप यहाँ का यूज़ कर सकते हो ग्लोबल सिंबल का। अब हम सेंटेक्स पेज पे दोबारा से जाते हैं और हमने एनटीपीसी डाल देते हैं, हमें पता चल गया सेंटेक्स का फॉर्मेट क्या है। कैपिटल में डालना है, एनटीपीसी डाल दिया हमने, एनएससी क्वांटिटी वन, क्वांटिटी वन के बाद buy, market, intraday and generate. ये मेरा सेंटेक्स जनरेट हो गया। इसके अंदर दो सेंटेक्स है। पहला सेंटेक्स ये है कि पुरानी पोजीशन क्लोज करी जाए अगर मेरे पास कोई पुरानी पोजीशन इंट्राडे के अंदर है तो, एंड सेकंड सेंटेक्स है कि मेरे को नई पोजीशन लगाई जाए बाय साइड की, क्योंकि हमने यहाँ पर बाय साइड करा है और क्वांटिटी वन करा है। तो यहाँ दो तरीके टेस्टिंग के कि भाई मैंने जो एपीआई ऐड करी है वो करेक्टली ऐड हो गई है नहीं। पहला तरीका है कि आप इसे सेव सेंटेक्स कर दीजिए, दूसरा तरीका है कि आप इसे कॉपी करके ट्रेडिंग व्यू से क्लिक करिए। मैं दोनों ही तरीके दिखा देता हूँ। पहले मैंने कॉपी करा, कॉपी करने के बाद मैं अपने ट्रेडिंग व्यू अकाउंट पे जाता हूँ। यहाँ पर आप कोई भी इंडिकेटर लगा के उस पर अलर्ट डाल सकते हो। एज एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ सुपर ट्रेंड नो रिपेंट लगा रखा है। अब चाहूँ तो मैं इस पर अलर्ट, अगर अलर्ट डालूंगा, ऐड अलर्ट पे क्लिक करूँगा, इंडिकेटर का नाम लूँगा और जो भी मेरे कस्टम अलर्ट्स है लॉन्ग शॉर्ट के उन पे बना के मैं अलर्ट डाल सकता हूँ। पर मैं अगर ये लॉन्ग का अलर्ट डालूंगा तो मेरे को ऑर्डर दिखाने में आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा कि कितनी देर में आपका ऑर्डर गया है। तो आपको क्या करना है, आपको अभी के लिए मैं इंडिकेटर को ऑफ कर देता हूँ और एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेता हूँ। ये हॉरिजॉन्टल लाइन ले ली मैंने, इस पर राइट क्लिक करूँगा, ऐड अलर्ट करूंगा। ऐड अलर्ट करने के बाद मैं कुछ भी नहीं छेड़ूंगा, मैं यहाँ पर जो सेंटेक्स मैंने कॉपी करा था उसे डाल दूंगा और इधर डाल दूंगा टेस्ट। आप कुछ भी डाल सकते हो टेस्ट के बदले। एक चीज़ आपको याद रखनी है, नोटिफिकेशन के अंदर आपको वेबहुक डालना है। मैंने वेबहुक पहले से डाल रखा है, आपके पास ये इस तरीके से होगा। पहले आपको इससे टिक करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर वेबहुक डालना है। वेबहुक कहाँ पर मिलेगा, डैशबोर्ड पर जाओगे तो यहाँ पर आपको दो वेबहुक मिलेंगे, एक चार्टिंग वेबहुक है, एक सीक्वेंस वेबहुक है। आपको सीक्वेंस वेबहुक पे क्लिक करना है, कॉपी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ जाना है और इसे आपको डाल देना है। इधर मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया एंड सेव कर दिया। जैसे मैं क्रिएट करूंगा राइट साइड में मेरे अलर्ट्स आ जाएंगे। आप अगर ट्रेडिंग व्यू यूज़ करते हो तो आपको पता होगा राइट साइड में अलर्ट्स आ जाते हैं एंड ये अलर्ट्स लॉग है, जो भी अलर्ट ट्रिगर होंगे वो यहाँ पर अलर्ट्स लॉग में दिखेंगे मेरे कर्सर पे, आप देख सकते हो। अच्छा, पीसी ऑन हो ऑफ हो डजेंट मैटर, आपने कोई इंडिकेटर लगा रखा है उसके अंदर सिग्नल आ रहे हैं, आपका पीसी बंद है, जब भी आपके ऑर्डर जाते रहेंगे। अगर आप चाहते हो कि भाई मेरे ऑर्डर मेरे ब्रोकर तक ना जाए तो आपको एपीआई ऑफ करनी पड़ेगी, अदरवाइज ऑर्डर जाएंगे। अगर आप इसे ऑफ कर दोगे ऑर्डर जाना बंद हो जाएंगे, जितने भी ऑर्डर आएंगे वो हम तक आएंगे, हम आगे नहीं भेजेंगे। अगर ये ऑन होगी और कनेक्शन बना हुआ होगा, जो आज मैंने अभी आपके सामने टोकन लिया, तो आपके ऑर्डर कोई नहीं रोक सकता। तो अब हम चलते हैं ट्रेडिंग व्यू पे और मैं एक बार आपको फिर से ब्रोकर के यूआई पे ले जाके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखो पोजीशन के अंदर क्या है, रिलायंस की ट्रेड है। तो मैं एक ऑर्डर डालने जा रहा हूँ और ये मैंने डाला तो ये ट्रेड कटेगी नहीं क्योंकि हमने तो एनटीपीसी की ट्रेड को बोला काटने के लिए। ये ऑर्डर आया एंड मैं चलता हूँ इधर। तो अगर आप देखोगे तो इधर आई थिंक मेरे को पेज को रिफ्रेश करना पड़ेगा। पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं कि हमारी ट्रेड लगी नहीं लगी, नहीं लगी, नहीं लगी तो क्यों नहीं लगी वो देख लेते, क्योंकि ये रिजेक्ट हो गया हमारा ऑर्डर। और रिजेक्ट करने का कारण क्या है वो देख लेते हैं, क्योंकि आई थिंक फंड नहीं होगा। तो इन्होंने रिजेक्ट का रीजन मेरे को इधर नहीं दिख रहा, आई थिंक आई बटन पे ले जाऊँ दिख जाए। तो मुझे पता है इसमें फंड नहीं है, और फंड इसलिए नहीं है कि इन्होंने एक ट्रेड ले रखी है, आई थिंक ये अकाउंट टेस्टिंग में कहीं और भी यूज़ हो रहा है, और जिसकी वजह से ये आ, एक बार मैं टाइम मैच कर लेता हूँ, टाइम भी नहीं दे रखा है इन्होंने, तो आई थिंक यहाँ कहीं फंड यूज़ हो रहा है। मैं फंड पे चलता हूँ, फंड माइनस में चल रहा है, तो आई थिंक इसमें फंड नहीं है, इसलिए मेरा ऑर्डर रिजेक्ट हो गया। कोई बात नहीं, मैंने बस आपको दिखा दिया, तो इससे कंफर्म पता चल गया भाई मेरी एपीआई कनेक्ट हो गई, ऑर्डर जा रहा है। ये तो पहला तरीका है। दूसरा तरीका क्या है कि आप जब सेंटेक्स जनरेट करते हो, मैं आपको दूसरा तरीका भी दिखा देता हूँ, आप सेव सेंटेक्स पे क्लिक कर दोगे। ये सेव सेंटेक्स पे क्लिक करने के बाद आपको दोबारा से डैशबोर्ड पे जाना और यहाँ पर जाने के बाद आपको डैशबोर्ड पे चलते, डैशबोर्ड पे चलने के बाद आपको फीचर एंड लॉग में जाना है और यहाँ ऑर्डर टेबल पे जाना है। <coughs> ऑर्डर टेबल पे जाने के बाद आपको यहाँ पर ये सेंटेक्स दिखेगा, आप इस पर क्लिक करोगे तो ये देखो एन बंक के नाम से सेंटेक्स दिख रहा है। बहुत सारे सेंटेक्स मैंने सेव कर रखे हैं, तो सारे सेव हो रखे हैं। सबसे पहले आपको इसे ऑन करना है। आप चाहो तो इसमें कस्टम टैग भी दे सकते हो, एडिट करके आप कस्टम टैग भी दे सकते हो। मैं एडिट पे क्लिक करता हूँ और एडिट पे क्लिक करने के बाद ये आ गया एडिट पे, और मैं इधर दे देता हूँ टेस्ट। तो ये सेव कर देता हूँ जिससे मुझे पता रहे ये टेस्ट किसका है। अब जैसे कि मैं हिट बटन पे क्लिक करूंगा मेरा ऑर्डर चले जाएगा। तो ये टेस्टिंग पर्पस के लिए हमने बनाया था। कई लोग होते हैं जो मैनुअल ट्रेड करना चाहते हैं, उनके पास दस दस अकाउंट होते हैं, वो किसी इंडिकेटर या ट्रेडिंग व्यू के थ्रू ट्रेड नहीं करना चाहते, वो मल्टी अकाउंट को मैनेज करना चाहते हैं, तो वो मैनुअल ट्रेड यहाँ से कर लेते हैं और टेस्टिंग के में भी ये काम आ जाता है। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, मैं जाता हूँ ऑर्डर टेबल पर और हिट बटन पर क्लिक करता हूँ, यहाँ आया ऑर्डर सक्सेसफुली, और अगर मैं एन बंक पे जाता हूँ तो ये देखिए मेरा दूसरा ऑर्डर भी रिजेक्ट हो गया। इस तरीके से मेरा ऑर्डर रिजेक्ट हो गया। अब इसके अंदर एक चीज़ और बता देता हूँ, सपोज मानो आपका किसी तरीके से कोई ऑर्डर लगा दिया, कोई भी इशू आया, तो आपको क्या करना, आपको फीचर एंड लॉग में जाना है, यहाँ पर जाना है ट्रेड लॉग में। ट्रेड लॉग में जाने के बाद आपको जो भी ऑर्डर है उसकी डिटेल यहाँ दिखेगी। तो जो लास्ट ऑर्डर मैंने ट्रिगर करा है वो देखोगे, अगर आज की डेट में, अभी थोड़ी देर पहले मैं ट्रिगर कर रहा था, ये दो ऑर्डर हैं, और जो सेंटेक्स यूज़ कर रहा था अगर हम इस पर क्लिक करेंगे वो सेंटेक्स दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, अगर आपका ऑर्डर किसी वजह से लगा नहीं या कोई आपको दिक्कत आ रही है तो आपको ये कॉपी करना है। कॉपी बटन पे क्लिक करके रिक्वेस्ट आईडी कॉपी हो जाएगी और हमारी सपोर्ट टीम को भेज देना है। सपोर्ट टीम के लिए आपको क्या करना है, आपको होम पे जाना है। होम पे जाने के बाद कॉन्टैक्ट अस के पेज पे जाओगे तो यहाँ पर आपको support one on support थ्री मिलेगा, जिसके अंदर आप सपोर्ट टीम से बात कर सकते हो डायरेक्ट। एंड अगर आप WhatsApp करना चाहते हो तो WhatsApp के लिए आप इस नंबर पे इनको भेज सकते हो कि भाई ये ऑर्डर मेरा लगा नहीं, चेक करके बताइए, और विद इन आपको कुछ मिनटों में आपको रिप्लाई दे देंगे वर्किंग आवर में। ठीक है जी, तो इस तरीके से आपको आपकी अगर कोई क्वेरी होगी तो वो भी सॉल्व कर देंगे। I hope आपको इस वीडियो में पता चल गया होगा कि Nirmal Bang की API कैसे कनेक्ट करी जाती है, सेकंड थिंग ऑर्डर कैसे लगाए जाते हैं। एक डिटेल वीडियो और बनाऊंगा जिसके अंदर खाली ऑर्डर लगाना बताऊंगा, API कनेक्ट करना नहीं बताऊंगा, कौन सा ऑर्डर कैसे लगता है, किस तरीके से आप ऑटो स्ट्राइक प्राइस के ऑर्डर लगा सकते हो। एंड आगे चल के इसमें TPSL बहुत सारी चीज़ें आएंगी जिनकी वीडियो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगी। Thank you for watching this video and bye.